नमस्कार, पुण्यश्लोक अहिल्याबाई शो में आज हमने देखा कि मल्हार राव सूबेदार जी से गद्दारी कर कर धना सरदार बैठे होते हैं मीर मणि खान के साथ में, और मीर मणि खान के सैनिक जो है अंदर आते हैं उस छावनी के अंदर और फिर कहते हैं साहिब जैसे आपने कहा था वैसा हो गया है, 20 कोस तक छावनी के चारों तरफ हमने क्या लगा दिया है, बारूद लगा दिया है। और फिर वो खान बहुत खुश होता है, शाबाशी देता है और कहता है कि मल्हार राव सूबेदार जी के साहेबजादे अब देखते हैं क्या कमाल दिखाएंगे, वो तो खाक हो जाएंगे। तभी धना सरदार कहते हैं ज़्यादा खुश मत होइए सरकार। क्यों? क्योंकि हो सकता है खुशी खुशी में, ज़्यादा उत्साह में पासा उल्टा पड़ जाए। फिर मीर मणि खान अपने आदमियों को बाहर भेज देता है और धना सरदार से कहता है कि वो तो बच्चा है और आप अभी हमें जानते नहीं हैं, हम कौन हैं क्या हैं। फिर धना सरदार कहते हैं कि वो युवराज खंडेराव मल्हार राव सूबेदार जी का बेटा है और अपने पिता की तरह ही उनकी जो तलवार है सिर्फ हाथों से नहीं बुद्धि के साथ चलती है, बहुत ही तेज़ दिमाग है वो, बहुत रणनीति और कूटनीति में माहिर है। तब वो कहता है मीर मणि खान कि कोई बात नहीं, यदि बारूद से वो बच भी गया तो हमारे पास जो दूसरा जाल है उससे नहीं बच पाएगा। फिर धना सरदार कहते हैं दूसरा जाल क्या? तो वो कहते हैं पूछिए मत, देखिए सिर्फ। और मीर मणि खान कहता है कि बहुत तारीफ़ें कर रहे हैं आप, लगता है अभी तक भूले नहीं हैं। फिर वो कहते हैं कि मैं इसीलिए यहाँ पर आया हूँ और युवराज खंडेराव तो नौसिखिए हैं, मैं तो वो मगरमच्छ हूँ जिसकी पकड़ में यदि कोई एक बार आ जाए तो फिर सांस लेना दूभर हो जाता है और शिकार को सांस भी नहीं आता। और ये नौसिखिया ये क्या, और मैं तो यहाँ पर आया ही इसलिए हूँ कि मल्हार राव सूबेदार जी का जो राज्य है जिस तरीके से विस्तार कर रहा है, उनकी प्रसिद्धि हो रही है, उन्नति हो रही है, उसको रोक सकूँ। और यहाँ तो युवराज खंडेराव खुद मेरे मंसूबों को कामयाब करने के लिए मेरे जाल में फंसने के लिए आ रहा है। और अब दिखाते हैं होलकर महल में देवी अहिल्या जाती है अपनी सासू बाई के पास में, उन्होंने भी खाना नहीं खाया है, दोनों ने ही खाना नहीं खाया है। फिर देवी अहिल्या कहती है कि आप युवराज के बारे में सोच रही हैं ना, इसलिए चिंतित हैं। फिर वो कहती है मैं भी आज पता नहीं क्यों एक अजीब सी बेचैनी है। फिर वो कहती है सासू बाई मैंने पता आज क्या किया, क्या सोचा। वो खाना रखती है और कहती है कि सासू बाई पहले की तरह, बचपन की तरह, जैसे आप मुझे, मतलब हम दोनों एक साथ खाना खाया करते थे और बस इसी तरीके से आज भी खाना खाते हैं, एक ही थाली में खाएंगे। तो वो कहती हैं खुशी मना रही हो, जश्न मना रही हो तुम्हारी कामयाबी का, मुझे नहीं खाना, तुम मनाओ, तुम्हें जितना जश्न मनाना है तुम मनाओ, मगर मुझे भूख नहीं है, मैं नहीं खाऊंगी। तब वो कहती हैं खा लीजिए। और जश्न वो फिर वो कहती हैं कि जब मैं छोटी सी थी तब से आपको देख रही हूँ, आप मेरी ढाल बनी हुई है, मेरा सुख दुख हर जगह आपने मेरा साथ दिया है। युवराज खंडेराव मल्हार राव सूबेदार जी से पहले भी आप ही हैं मेरे लिए। और जब भी मैं दुखी होती हूँ या बहुत ज़्यादा मतलब उत्साहित होती हूँ, कोई खुशी होती है, तब मैं सिर्फ और सिर्फ आपको ढूंढती हूँ, आप ही मेरी सब कुछ हैं। और देखो जब भी आपने मेरी प्रशंसा की है ना, मुझे बड़ा अच्छा लगा है। लेकिन अब मतलब इतने साल हो गए, वो कहती हैं तब की बात अलग थी, अब की बात अलग है, परिस्थितियाँ बदल चुकी हैं। तो वो कहते हैं नहीं, देखिए आज भी यदि मैं कोई अच्छा काम करती हूँ, कितनी भी तारीफ़ हो रही हो, मगर यदि आपके आंखों में मैं मेरे लिए तारीफ़ नहीं देखती तो सारी चीज़ बेकार हो जाती है।
वो कहती हैं तुम रहने दो, इन बातों में कुछ नहीं है। वो कहती नहीं चलो फिर से खाना खाते हैं, एक साथ एक थाली में खाते हैं जैसे पहले खाया करते थे। वो खाना खिलाना चाहती है मगर गौतम भाई सरकार नहीं खाना चाहती, बहुत मनाती है। वो कहती है पहले की बात अलग थी मगर अब तुम्हारी जो प्राथमिकताएं हैं बदल चुकी हैं। वो कहती है नहीं सासू भाई, आप मेरे लिए पहले भी वही थी, आज भी वही हैं। और फिर देवी अहिल्या खाना खिलाती है अपनी सासू बाई को। सासू बाई उनकी आंखों में आंसू होते हैं, दोनों की आंखों में आंसू होते हैं, दोनों अपने आंखों के पानी को रोक रही होती हैं और फिर खाना खिलाती हैं। एक जो निवाला है गौतम भाई सरकार खाती है। तभी एक दासी आ जाती है, कहती है देवी अहिल्या छोटे रानी साहब आपको तुकोजी याद कर रहे हैं, उन्होंने बुलाया है, कोई काम है। फिर जो मतलब खाना खिला ही रही थी अपने हाथों से गौतम भाई सरकार देवी अहिल्या को, वो निवाला वो वापस रख देती हैं और कहती हैं जाओ तुम्हारे पास वक्त नहीं है मेरे लिए। वो कहती है नहीं सासू भाई, मैं आपको खाना खिला करके यहाँ से जाऊंगी, वक्त ही वक्त है। वो कहती है नहीं तुम यहाँ रहोगी मगर तुम्हारा मन कहीं और रहेगा और मैं नहीं चाहती कोई भी काम कोई भी इंसान अनमने मन से करे, तो तुम जाओ क्योंकि तुम्हारा मन वही है। देवी अहिल्या जाना नहीं चाहती मगर गौतम भाई सरकार जिस तरीके से कहती है देवी अहिल्या को जाना ही पड़ता है। और फिर देखती हैं तो मल्हार राव सूबेदार जी वहाँ खड़े होते हैं और सूबेदार जी कहते हैं तुम जाओ अपना काम करो, मैं देखता हूँ। और फिर अब दिखाते हैं युवराज खंडेराव शामियाने के पास पहुँच चुके होते हैं। वहाँ से साफ साफ दिखाई दे रहे होते हैं मीर मणि खान के सैनिक छावनी पे पहरा दे रहे होते हैं। युवराज खंडेराव अपने सैनिकों को कहते हैं कि जैसे ही मैं आगे जाता हूँ और फिर इशारा कर दूंगा, तुम लोग चले आना और जो बाकी सैनिक हैं, जो मीर मणि खान के सैनिक हैं, उनको रोके रखना। और जैसे ही अंदर जाते ही मेरी तलवार से पहला वार होगा तो तुरंत जय श्री शंभू के नारे से गूंज जाना चाहिए सारा इलाका, और ये इशारा होगा गुन्नू जी और बाकी सैनिकों को यहाँ आने के लिए। और फिर वो कहते हैं अब मैं आगे बढ़ता हूँ। युवराज खंडेराव आगे बढ़ रहे होते हैं, फिर वो मतलब कि कोहनियों के बल आगे बढ़ते हैं क्योंकि सबसे छिपना भी होता है, किसी को दिखाई नहीं देना और दुश्मन को ख़त्म भी करना है। तो युवराज खंडेराव आगे बढ़ रहे होते हैं और फिर वो अचानक से रुक जाते हैं। और फिर दिखाते हैं देवी अहिल्या बात कर रही होती है तुकोजी के साथ में, और तुकोजी बता रहे होते हैं कारीगरों को बुला लिया है, अलग अलग राज्यों से आ रहे हैं, और इससे फ़ायदा ये भी होगा कि दूसरे राज्यों से जब कारीगर आएंगे और हम जिस तरीके का व्यवहार उनके साथ में करेंगे, उनका मतलब कि खातिरदारी करेंगे, तो उससे जब अपने राज्य में जाएंगे तो वहाँ पर भी बहुत असर पड़ेगा। साथ में जो हमारा व्यापार तो बढ़ेगा ही, मतलब राज्यों के आपसी संबंध भी और ज़्यादा मधुर होंगे। फिर देवी अहिल्या कहती है कि हाँ मैंने सुनी आपकी बातें, आप, आपका सुझाव जो है अच्छा है। और फिर वो कहती है कि पता नहीं आज मैं क्यों इतनी मतलब बेचैनी सी हो रही है मुझे। फिर वो कहते हैं अहिल्या हमें जल्दी करना होगा ये सब, बहुत मतलब कम वक्त है हमारे पास में। फिर देवी अहिल्या कहती है इसके लिए हमें कुछ ऐसा करना होगा कि जिसकी मतलब ज़रूरत भी हो, मांग हो और उसी की ज़रूरत हो, आवश्यकता हो लोगों को, कुछ ऐसा। वो कहते हैं तुकोजी कि हाँ कुछ मैंने सोचा तो मतलब कि कभी सोचता हूँ कि दुशाला बना लें, सर्दियों के लिए कुछ बना लें। देवी अहिल्या कहती नहीं। फिर उन्हें ध्यान आता है क्या युवराज खंडेराव के बारे में तो सोच रही होती है, और उन्हें ध्यान आता है एक बार युवराज खंडेराव जो शब्द अभी भी तुकोजी ने इस्तेमाल किया था कि रक्त सप्तमी है दो दिन बाद, तो सूर्य पूजा के साथ में हम अपना व्यापार का जो पहला दिन है, जो जो भी हम चीज़ बनाएंगे उसका आरंभ कर सकते हैं। तो बस यहीं से देवी अहिल्या ने पकड़ा और युवराज खंडेराव रक्त सप्तमी के लिए देवी अहिल्या के लिए साड़ी लेकर के आए थे। और जब उन्होंने पूछा कि क्या लाई हो, तो उन्होंने कहा साड़ी लाया हूँ, इतनी खूबसूरत साड़ी अपने लिए क्या लाई हो, मैं जानना चाहती हूँ। युवराज कहते हैं मेरे लिए मैं कुछ नहीं लाया, क्योंकि जब महिलाएं सजती हैं संवरती हैं तो उनका घर तो, उनका परिवार तो अपने आप सज जाता है, संवर जाता है। तो बस घर की लक्ष्मी खुश रहे, सजी रहे, धजी रहे, तो फिर परिवार, पति तो अपने आप खुश हो जाते हैं, उनकी उन्नति तो अपने आप हो जाती है। और यहाँ से देवी अहिल्या ने लिया कि हाँ साड़ी ही बनाएंगे। क्यों? क्योंकि साड़ी ही ऐसा है जो कि उपहार में दी जाती है। फिर तुकोजी कहते हैं कि इतनी जल्दी तुमने कैसे सोचा? फिर देवी अहिल्या कहती है मेरी मदद तो युवराज खंडेराव ने कर दी अनजाने में ही। और साड़ी ऐसा है कि जो हम मतलब कि बाकी चीज़ें ऐसी है जो कि किसी विशेष अवसर पर होती है, साल में दो बार होती है, एक बार होती है, मगर साड़ी तो हर गृहिणी हमेशा ही पहनती है। हर तीज त्यौहार पर कोई मेहमान आए तब हम उपहार स्वरूप देते हैं, खुद पहनते हैं। तो ये ऐसी चीज़ है जो कि हर रोज़ काम में आती है। ये सबसे ज़्यादा यही चलेगी और उपहार में भी ये दी जाएगी। सबसे ज़्यादा मतलब गृहिणी खुश है तो उसके परिवार वाले खुश हैं। तो यही हम बनाएंगे, इसी से शुरुआत करते हैं। और ये लुगड़ा ही, ये साड़ी ही मालवा में नई क्रांति लेकर के आएगी और इसमें हम अपनी संस्कृति, अपनी विरासत, अपनी प्रसिद्धि, सारी चीज़ों का समावेश करेंगे। मतलब एक ऐसा होगा कि पूरा मालवा उसके अंदर झलके, हमारी संस्कृति झलके, उसमें अलग अलग रंग होंगे, अलग प्रकार होगा, अलग तरीके होंगे, सब बेहद ही अनोखे रूप से हम करेंगे।